अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to tech web YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको Gtsc ransomware के बारे में गाइड करने वाला हूं कि आप इस वायरस को कैसे अपने कंप्यूटर से रिमूव करेंगे, और मैं आपको कुछ मेथड्स आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं जिनको आप यूज़ करके आप डेटा को रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो अभी जाकर हमारी चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम और कोई वीडियो इसके लिए लाते रहेंगे और आपको जो है बेनिफिट होता रहेगा। हम इस ransomware टॉपिक पे हम वीडियो बनाते रहते हैं। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो अब पहले जो है हम Gtsc virus के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ये है क्या। तो एक्चुअल में ये एक मालवेयर है, ransomware है, जो बिलोंग करता है stop new stop Djvu family से। जो अगस्त के बाद जो यहाँ पर ये अटैक्स होते हैं, ये लगभग 90% केसेस में ऑनलाइन की इंक्रिप्शन यूज़ करते हैं वो डेटा को इनक्रिप्ट करने के लिए। तो अगस्त से पहले जितने भी आ, आप यहाँ पर देखोगे जितने भी अटैक्स थे तो सारे के सारे ऑफलाइन की यूज़ करते थे और जिनको डिक्रिप्ट करना बहुत ज़्यादा ईजी था। और अभी जो ऑनलाइन की है इसका जो decrypter है अभी अभी कोई ऑफिशियल decrypter इसके लिए नहीं है। So we do have some methods, हम उन तरी अपने तरीके से आपके डेटा को वापस लाने की बहुत कोशिश करेंगे और उम्मीद करते हैं कि आपका कुछ डेटा वापस आ जाएगा। लेकिन डेटा रिकवर करने से पहले आपको जो है आपको अपने कंप्यूटर से जो भी मालवेयर है उसको रिमूव कर देना है, ठीक है। तो जो भी वायरस है रिमूव कर देना है और उसके बाद ही हम कुछ डिक्रिप्टिंग या हम बोल सकते हैं रिकवरी मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए पहले आपको क्या करना है, आपको पहले अपनी होस्ट फाइल चेक करनी है। जो आपके कंप्यूटर के सी ड्राइव में जो होस्ट फाइल होती है वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि कोई आईपी एड्रेस, अननोन आईपी एड्रेस तो नहीं है, क्योंकि बहुत सारी सिनेरियोज में वहाँ पर आपका आईपी एड्रेस उन्होंने जो भी अटैकर होगा उन्होंने डाला हुआ होगा, तो आपके कंप्यूटर में वो कभी भी एक्सेस कर सकते हैं और कभी भी कुछ भी चेंज यहाँ पर कर सकते हैं, आपके कंप्यूटर को मॉडिफाई कर सकते हैं। तो चलिए हम वो कैसे करेंगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। आप पहले यहाँ पर आप सर्च बॉक्स में आएंगे, आप चाहे विंडोज़ 7, 10 या 8 यूज़ करते हो, यहाँ पर आपको आ, सर्च पे नोट पेड डाल देना है, ठीक है, नोट पेड, और आपका जो है नोट पेड का जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर खुल जाएगा। और इस पर आपको यहाँ पर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद ये देखिए यहाँ पर हमारा जो है नोटपैड यहाँ पर खुल गया है। उसके बाद आपको फाइल पे क्लिक करके यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर देना है और कुछ ऐसा एक यहाँ पर सॉफ्टवेयर खुलेगा, कुछ ऐसा एक इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद आपको सी ड्राइव में जाना है और सी ड्राइव में एक फोल्डर होगा विंडोज़, इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आप थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आएंगे, सिस्टम 32 करके नाम से एक फोल्डर होगा, उस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको ड्राइवर्स पे यहाँ पर क्लिक कर देना है।
ड्राइवर्स के बाद यहाँ पर ETC पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ऑल पे शो कर देना है और यहाँ पर आपकी जो होस्ट फाइल है वो यहाँ पर आपको दिख जाएगी। उसके बाद ये देखिए यहाँ तक जो लोकल जो आईपी एड्रेस है ये आपके कंप्यूटर के आईपी एड्रेस है, इनको आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आप बहुत सारी आईपी एड्रेस देखोगे, उसके बाद में आपको बहुत सारी आईपी एड्रेस मिल जाएंगे। यहाँ से मतलब नीचे जितने भी आईपी एड्रेस होंगे आपको क्या कर देना है, आपको सिलेक्ट करके उनको कंट्रोल डी करना है, या आप सीधे ऐसे राइट क्लिक करके डिलीट करेंगे और उसके बाद आपको जो होस्ट फाइल है उसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपने जो पहला स्टेप है वो आपने कर दिया है और आपने जो भी एक्सेस अटैकर को था आपने वो वापस ले ली है। अब आपका कंप्यूटर उनके सर्वर से यहाँ पर कनेक्ट नहीं होगा क्योंकि जितने भी आईपी एड्रेस थे आपने वो डिलीट कर दिए हैं। तो ये था आपका पहला मेथड। और उसके बाद आपको क्या कर देना है, उसके बाद आप अपने कंट्रोल पैनल में आएंगे। मैं यहाँ पर कंट्रोल पैनल डाल दूंगा या मैं सीधे यहाँ पर A P P W I Z F dot C P L, ठीक है, ये इसकी शॉर्ट फॉर्म है। और यहाँ पर मैं कंट्रोल पैनल के आइटम्स में आ गया हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा इसको टाइम लगेगा ओपन होने में। ये देखिए ये यहाँ पर आ गया। तो उसके बाद आपको क्या कर देना है, यहाँ पर आपको सारे सॉफ्टवेयर यहाँ पर देखने हैं कि अगर आपका वायरस मान लो कल आया है, आपको ये देखना है कि कोई ऐसा सॉफ्टवेयर तो नहीं है जो कल इंस्टॉल हो गया है। तो जैसे यहाँ पर मैं सारे के सारे डेट्स चेक करूँगा और जितने भी सॉफ्टवेयर्स उस दिन खुद ब खुद इंस्टॉल हुए हैं, जिस दिन आपके कंप्यूटर में अटैक आया है, आपको राइट क्लिक करके यहाँ पर उनको अनइंस्टॉल कर देना है। तो ये था आपका दूसरा स्टेप जो आपको करना है। तो अभी मैं ये आपको बता रहा हूँ कि रिमूव और एक्सेस को आप कैसे रिमूव करेंगे। उसके बाद आपको और एक मेथड करना है, यहाँ पर टास्क मैनेजर में जाके, टास्क मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ पर जो है स्टार्टअप पे क्लिक कर देना है और स्टार्टअप पे क्लिक कर देने के बाद आपको जितने भी यहाँ पर ये सर्विसेज दिख रही है आपको, आप यहाँ पर सबको डिसेबल कर दीजिए, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे ऐसे भी मिलेंगे, ऐसे सॉफ्टवेयर्स मिलेंगे जो खुद ब खुद इनेबल हो जाएंगे और आपके कंप्यूटर को अटैकर के सर्वर के साथ कनेक्ट करेंगे। तो जैसे ही आप कंप्यूटर को ऑन करेंगे, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर आपको सारे के सारे को यहाँ पर डिसेबल कर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसेस में जाने के बाद आपको बहुत सारे गूगल क्रोम या याहू सर्च के ऑप्शंस आएंगे, आपको उन पे सब पे राइट क्लिक करके एंड टास्क पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो ये था तीसरा स्टेप। उसके बाद ये कर, ये सब करने के बाद आपको आपका कंप्यूटर जो है वो आपको स्कैन कर देना है। आप चाहे तो आप यहाँ पर अवास्ट का यूज़ कर सकते हैं या आप EMSI की साइट पे जाके EMSIsoft.com पे जाके आप यहाँ से इनको यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको बता, मैं आपको दिखा रहा हूँ आपको कैसे करना है। आप यहाँ पर टूल्स में जाने के बाद ransomware डिक्रिप्शन में जाएंगे और ransomware डिक्रिप्शन में जाने के बाद आप यहाँ पर न्यूज़ एंड अपडेट्स में जाएंगे और न्यूज़ एंड अपडेट्स के बाद आप यहाँ पर देखिए एंटी मालवेयर अवॉर्डेड, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है।
या आप सीधे ऐसे इसको बैक करके यहाँ पर ये देखिए 7.2 है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ये इस पर क्लिक कर देना है यहाँ पर, और क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगने वाला है। हाँ, तो यहाँ पर ये 30 डेज़ के लिए जो है वो फ्री ट्रेल है, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पैसे देने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। तो आपको यहाँ पर फ्री 30 डेज़ पे क्लिक कर देना है और आपको एक छोटा सा अकाउंट बनाना होगा। अगर आप गूगल अकाउंट यूज़ करते हो तो आप यहाँ पर अपना गूगल अकाउंट यूज़ कर सकते हो और उसके बाद आपको ये डाउनलोड कर देना है और डाउनलोड के बाद इंस्टॉल करके आप अपने कंप्यूटर को यहाँ पर स्कैन कीजिए। उसके बाद स्कैन करने के बाद आप एक बार देख लीजिए कि आपका जो ransomware अटैक है अगर वो ऑफलाइन है तो आपका जो काम है वो यहाँ से ही बन सकता है। आप फिर से टूल्स में जाएंगे, ransomware डिक्रिप्शन में जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर आपका जो है ये देखिए, यहाँ पर आप अपलोड कीजिए जो टेक्स्ट फाइल है जिसमें पेमेंट इन्फॉर्मेशन आपका है, ये अटैकर ने डाली हुई है, तो वो वाली टेक्स्ट फाइल आप यहाँ पर अपलोड कीजिए। उसके बाद आपको कोई भी फाइल जो लेस देन एट एम बी की होगी, जो encrypted फॉर्म में है, वो आप कर दीजिए। और उसके बाद जो ईमेल आपको मैनेजर्स डॉट क्या क्या आता है वहाँ पर रिस्टोर डॉट मैनेजर्स, वो ईमेल यहाँ पर करके यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। तो ये सिर्फ लेकिन अभी जो अगस्त से पहले जितने भी डिक्रिप्शन थे और उसके बाद जितने आए हैं, अगर ऑफलाइन की यूज़ करता है तो आपको यहाँ से ही सोल्यूशन मिल जाएगा, आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद दोस्तों आपको क्या कर देना है, अगर आपका ये मेथड काम नहीं कर रहा है तो हम फर्दर स्टेप्स पे आएंगे। आपको यहाँ पर क्या कर देना है, यहाँ पर आप फिर से स्टार्ट में जाएंगे और यहाँ पर आपको R S T R U I dot E X E इस पर आप क्लिक कर देना, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद ये होता है विंडोज़ रिस्टोर पॉइंट। अगर आपके कंप्यूटर ने मान लो कभी आपने रिस्टोर पॉइंट बनाया है, बैकअप बनाया है, तो उसके बाद ये जो कंप्यूटर है आपका, आप रिस्टोर पॉइंट की कमांड दोगे और यहाँ पर ये सारे के सारे रिस्टोर पॉइंट के डेट्स जो है वो यहाँ पर आपको शो कर देगा। मान लो आपका कंप्यूटर इस डेट पे सही चल रहा था तो आपके कंप्यूटर में भी ये डेट आ रहा है, तो आपको टेंशन की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इस डेट पे क्लिक करके यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है और आपका जो कंप्यूटर है वो उसी डेट पे फिर से जाएगा। जितने भी चेंज उसके बाद आपके कंप्यूटर में हुए हैं तो आपका कंप्यूटर वो सारी चेंज को फॉरगेट करके, इग्नोर करके आपको उसी स्टेज पे आपको आपका कंप्यूटर मिलेगा और जितने भी उसके बाद अगर वायरस आया है, कुछ भी आया है, तो वो खुद ब खुद डिलीट हो जाएगा, आपको चिंता की ज़रूरत नहीं है और आपका जो डेटा है वो बिल्कुल उसी फॉर्म में वापस आ गया होगा। लेकिन ये तब आपको काम करेगा अगर आपने कभी रिस्टोर पॉइंट बनाया है। तो अगर आपने रिस्टोर पॉइंट नहीं बनाया है उसके लिए और एक मेथड है, आप शेडो एक्सप्लोरर आप डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर मैंने शेडो एक्सप्लोरर डाउनलोड किया है तो मैं उसको ओपन करने की कोशिश भी करूँगा। आपको अगर डाउनलोड करना है आपको यहाँ पर सीधे यहाँ पर आप जाएंगे, इसको लिखेंगे S H shadow explorer under slash downloads dot H T M L, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर शैडो एक्सप्लोरर जीरो नाइन इंस्टॉलर पे आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपका जो ये देखिए यहाँ पर जो इनका सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो रहा है। तो मैंने पहले डाउनलोड किया है, आपको डाउनलोड करने के बाद आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा और इंस्टॉल के बाद यहाँ से ये देखिए ये, ये आपका जो है ये खुल गया है। तो यहाँ पर भी आपको जो डेट्स हैं वो शो करेगा और यहाँ पर भी आपके जितने भी यहाँ पर, अ, क्या ये जो ड्राइव्स आपकी है वो शो करेगा। तो मान लो फॉर एग्जांपल मुझे ये वाला फोल्डर या कोई भी फोल्डर मुझे इंपॉर्टेंट है जिसमें मेरा डेटा था, आप एक्चुअल में क्या करता है जो शैडो एक्सप्लोरर है वो शैडो कॉपीज बनाता है आपकी हार्ड ड्राइव में। तो ये कोशिश करता है कि जितना भी डेटा बचा हुआ है वो आपको ये वापस देने की पूरी यहाँ पर कोशिश करता है। तो मान लो ये मेरा, अ, जो फोल्डर है एंड्रॉयड, ये मुझे इंपॉर्टेंट है तो मुझे इसको अब एक्सपोर्ट करना है। यहाँ पर मुझे एक्सपोर्ट कर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर मुझे कोई लोकेशन सेलेक्ट करनी है जहाँ पर भी मुझे ये डेटा सेव रखना है, ठीक है। इसके बाद मुझे मैं क्लिक करूंगा और ये देखिए यहाँ पर एक्सपोर्ट मेरा जो वो है हो गया है। लेकिन ये आपको तब काम करेगा अगर आपका यहाँ पर फोल्डर शो हो रहे हैं। अगर फोल्डर शो नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपका कोई रिस्टोर पॉइंट नहीं है और ये आपका काम आने वाला नहीं है। तो उसके बाद जो, जो नेक्स्ट स्टेप है वो मैं हर किसी वीडियो में बता रहा हूँ, वो है photo rack. Photo rack software. आप फिर से यहाँ पर फोटो रैक पे क्लिक करेंगे, फोटो रैक टेस्ट डिस्क, ठीक है, फोटो रैक टेस्ट डिस्क पे क्लिक कर देना और यहाँ से आप ये फाइल इनकी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगता है। और उसके बाद यहाँ पर आप टेस्ट डिस्क 7.2 पे आप क्लिक करेंगे और ये जो फाइल है ये भी डाउनलोड होने वाली है। तो चलिए ये यहाँ पर डाउनलोड होने वाली है। और इसके बगैर भी आप कोई भी जो डेटा रिकवरी सॉफ्टवेयर है जैसे ईजस डेटा रिकवरी है या वंडरशेयर रिकवरिट है, तो मैं उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा और वो मैंने बताए हुए कि उनको कैसे यूज़ करना है फ्री में। आप उनसे भी आप कोशिश कर सकते हैं कि आपका जो डेटा है वो रिकवर हो जाए। तो जो डेटा रिकवरी सॉफ्टवेयर है मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर दे दूंगा। तो ये यहाँ पर डाउनलोड हो, हो रहा है। तो मैंने शायद पहले इसको डाउनलोड किया हुआ है और मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ एक। और यहाँ पर ई ड्राइव है और यहाँ पर ड्राइवर 4 में मैंने यहाँ पर इंस्टॉल किया हुआ है। तो ये देखिए इस तरीके का फाइल आपको डाउनलोड हो जाएगा, आपको एक्सट्रैक्ट कर देना है। तो मैंने पहले एक्सट्रैक्ट किया है, आप, अ, एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। इसके बाद जस्ट ऑल मैं यहाँ पर कर दूंगा और ये वाला फोल्डर आपके कंप्यूटर में आ जाएगा। जैसे ही आएगा उसको आपको क्लिक कर देना है और क्लिक के बाद आपको यहाँ पर जो दूसरा वाला रिस्टोर ये copy photo rack slash underscore win है इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आप यस करेंगे और मैं यहाँ पर इसको शैडो एक्सप्लोरर को यहाँ पर कट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, अ, खुलने में। तो ये देखिए ये हमारा जो सॉफ्टवेयर है फोटो रैक का वो यहाँ पर ओपन हो गया है। उसके बाद आपको होल ड्राइव यहाँ पर सिलेक्ट कर देनी है। उसके बाद फाइल फॉर्मेट्स में जाना है और फाइल फॉर्मेट्स में जाने के बाद आप यहाँ पर रिसेट करके यहाँ पर आप पी डी या पी एन जी पीएनजी या अगर आपके पास जेपीजी है वो सिलेक्ट करके आप ओके कर दीजिए। यहाँ पर ब्राउज में जाके आपको लोकेशन करनी है जहाँ पर आपका जो डेटा है वो रखना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं आप यहाँ पर 63 लगाता हूँ, जो भी आपका फोल्डर है उसमें आप कर सकते हो। उसके बाद आपको सर्च कर देना है। तो सर्च के बाद आपका जो डेटा है वो यहाँ पर आपको शो करेगा, जितना भी डेटा रिकवर हो जाएगा। तो ये था फोटो रैक। और उसके बाद मैंने आपको बताया हुआ है कि हम और कोशिश कर रहे हैं कि आपके लिए नए नए मेथड्स और प्रॉपर सोल्यूशन लाते रहेंगे हम। तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक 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 कीजिए। और चलिए मिलते हैं और एक वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।